हम अपने आसपास अनेक प्रकार के पौधों तथा जन्तों को देखते हैं। शृती, क्या तुम जानती हो कि इस प्रत्वी पर जन्तों की लगभग 10 लाख से अधिक तथा पौधों की लगभग 5 लाख से अधिक प्रजातियां पाई जाते हैं। एक ओर जहां सुक्ष्म दर्शी देखे जाने वाले बाक्टीरिया जनका आकार कुछ माइक्रो मीटर होता है, पाई जाते हैं। वहीं दूसरी ओर 30 मीटर लंबे नीले हेल या कालिफोनिया के 100 मीटर लंबे रेड वुड पेड भी पाई जाते हैं। कुछ चीड़ के व्रिक्ष हजारों वर्ष तक जीवित रहते हैं, जबकि कुछ कीट जैसे मच्छरों का जीवनकाल कुछ ही दिनों का होता है, प्रतिक जीव एक दूसरे से भिन होता है। हाँ, हमारी कक्षा में भी कोई दो चात्रे एक समान नहीं है। अनुराग लंबाई में सबसे लंबा है, जबकि शिल्पा लंबाई में सबसे छोटी है। इसी प्रकार दीपती की नाक पैनी तथा नूगदार है, जबकि अक्षे की नाक चप्टी तथा चोड़ी है। क्रेती के हाँ तथा हथेलियां भी छोटी हैं, जबकि दीपक के हाँ तथा हथेलियां बड़ी हैं। ये सारी भिनताएं एक ही प्रजाती के अंदर हैं, किन्तो एक ही वन्ष के अंदर कुछ समानताएं पाई जाती हैं। जैसे की मनुष्य, चीमपांसी, गोरिल्ला तथा बंदर एक जैसे ही प्रतीथ होते हैं। इसी प्रकार कुछ पौधों जैसे खर्बूज, तर्बूज, करेला, कद्दू, लौकी, खीरा आधी भी कई समानताईं पाई जाती हैं लेकिन यदि हम दो वन्शों का अध्यन करते हैं तो हम ये पाते हैं कि उनमें परस पर बहुत सी असमानताईं पाई जाती हैं चलो, एक क्रिया कलाप करके ये जानते हैं कि एक ही वन्श के अंदर क्या-क्या समानताई हैं तथा उसकी अन्यवन्शों से क्या असमानताई हैं जब हम देसी और जरसी गाएं की शारिरिक गुणों का अध्यान करते हैं, तो हम ये पाते हैं कि उनके गुणों में बहुत ही कम अंतर होता है। जब हम भीड यानि जुण में जरसी गाएं को देखते हैं, तो हम उसकी उचाई तथा कर्ड काथी से उसे दूर से ही पहचान सकते हैं। करने में सक्षम हो जाएंगे। जगत प्लांटी के गुणों को समझना जगत प्लांटी के वर्गों का पता लगाना वर्गी करन का आधार जैसे कि हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि लाखों वर्षों पहले से ही प्रिथ्वी पर जीवों में विविदता का विकास धीरे धीरे हुआ है। ये विविदता इतनी अधिक है कि हम एक एक करके इन सभी जातियों का अध्ययन पूरे जीवन काल में कर पाएंगे। अतहा हम सभी जीवों में समरताइं ढूनने के लिए उन्हें भिन्न भिन्न वर्ग अर्थात क्लास, समू यानी ग्रुप, वंश यानी जेनरा तथा जाति यानी स्पिशीज में विभाजित कर सकते हैं तथा उसके बाद उनका अध्ययन कर सकते हैं। इस प्रकार समू बनाने को वर्गी करण कहते हैं। ये एक बड़ा प्रश्न है कि हमें वर्गी करण की आविशक्ता क्यूं है? इसे स्पष्ट करने के लिए निम्रबिंदु हैं। वर्गी करण विभिन जीवों के अध्ययन को सरल बनाता है। वर्गी करण एक हतियार है जिसके द्वारा कोई भी जीवन की विविद्धा को जान सकता है। वर्गी करण जीवन की सभी दशाओं यानि अवस्थाओं का एक ही बार में अध्ययन कराने में सहायक है। वर्गी करण भिन्न भिन्न समोहों वाले जीवों के परसपर संबंधों को समझाने के लिए भी आवशक है वर्गी करण अन्ने जीवों के विज्ञान के विकास के लिए एक नीव बनाता है क्या तुम्हें पता है कि अरस्टू 384 से 322 बीसी को जनदू विज्ञान का पिता कहा जाता है और उन्होंने ही पहली बार जीवों को दो समोहों में वर्गी करित किया था जीव जो की उड़ सकते हैं वो हवा में रहते हैं जीव जो की उड़ नहीं सकते हैं वो जमीन तथा पानी में रहते हैं अरस्टू के वर्गी करण की सबसे बड़ी कमी ये थी कि भिन भिन जीव एक ही समोहों में थे जबकि एक जैसे जीव भिन भिन समोहों में थे जैसे कि प्रवाल, वहेल, आक्टोपस, स्टारफिश तथा शार्क सभी बिल्कुल भिनेचीव हैं परन्तु वे सभी समुद्र में ही रहते हैं अताहा यह निर्धारित करने की आवशक्ता है कि जीवों को वर्गी कृत करने के लिए किस तरह की विशेष्टाएं होनी चाहिए क्या तुम जानते हो कि विशेष्टाएं क्या होती हैं? मेरे खयाल से यह जीव का एक निश्चित रूप या निश्चित कारे हैं यह विशेष्टाएं एक दूसरे से परस पर संबन्दित होती हैं इन में से कुछ निम्न प्रकार हैं कोशिका की संदचना एक कोश किये या बहु कोशी किये स्वापोशी या परपोशी संगठन का इस्तर शरीर की रूप रेखा वर्गी करण और विकास ऐसा माना गया है कि वर्तमान में प्रित्वी पर उपस्थित सभी जीवित जातियों को दोश्यताब्दी पूर्व उनकी मौजूदा दशा में देखा गया था हम सभी यह जानते हैं कि जैव विकास के आधार पर जातियों के उद्भव यानी उद्पत्ती तथा उनकी विविदता का वर्णन किया गया है पीडी दर पीडी चातियां धीरे धीरे बदलती गई समय दर समय अंतराल के बाद पौधों तथा जन्तुओं के भिन भिन समुहों की उद्पत्ती हुई परिणाम सोरूप विभिन विभिन जातियों की उद्पत्ती हुई तथा प्रतेक जाति ने स्वयम को एक निश्चित परियावरण के अनुकूल ढाल लिया जैव विकास विभिन जातियों में समानता की भी व्याख्या करता है यही कारण है कि उन सभी जीवों में समानता पाई जाती हैं जिनके पूरवज एक ही थे अतहा विभिन रूपों वाली एक एकल पूरवज जाती जो की कुछ अलग-अलग भोगोलिक शित्र में वास करती है कि विकास को अनुकूली विकरण कहा गया जैव विकास की प्रक्रिया की गती के अंतर गत हमने जीवों के कुछ ऐसे समुहों को पाया जिनकी शारीरिक सनचना में प्राचीन काल से लेकर आज तक कोई खास परिवर्तन नहीं हुआ है इस प्रकार के जीवों को आदिम अध्वा निम्न जीव कहते हैं जैव विवित्रा हम यह परिभाशित कर सकते हैं कि जीवन की विवित्रा को जैव विवित्रा कहते हैं विभिन जीव रूप परिया वरण के साथ साजा करते हैं तथा एक दूसरे को प्रभाविद भी करते हैं परिराम सो रूप विभिन जातियों के इस्थर समुदाय अस्तित्व में आए। विकास की प्रक्रिया के दौरान मानव ने भी भूमी, जल तथा वायू के कुछ विशेश गुणों को प्रभावित करके परिया वरण के संतुलन को बदल दिया। एक अनुमान के वताबिक प्रिथ्वी पर जीवों की करीब एक करोड प्रजातियां पाई जाती हैं, जबकि हमें सिर्फ दस लाक या बीस लाक प्रजातियों की ही जानकारी है। इन जीवों में से लगभग दस लाक जीव कीट यानी कीडे हैं। इन जीवों में से लगभग पचास प्रतिशत जीव, गर्मी और नमी वाले भाग में रहते हैं। प्रिथ्वी पर कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच के क्षित्र में जो गर्मी और नमी वाला भाग है, वहां पौधे और जंतुओं में काफी विविद्धा पाई जाती है। अतहा ये क्षित्र मेगा डाइवसिटी क्षित्र कहलाता है। अनुकूल वाता वरणिये तशाओं की उपस्तिती के कारण कुछ देशों में जैव विविद्धा केंद्री क्रित्थ है। पृत्वी पर जैव विविद्धा का आधे से ज्यादा भाग कुछ एक देशों जैसे आस्ट्रेलिया, ब्राजील, कोलंबिया, एक्वाडोर, चीन, भारत, इंडोनेशिया, मेडागासकर, मलेशिया, मैक्सिको, पेरू और जाहिरे में केंद्रित है। वर्गी करण समोहों की पदानू क्रमित संदचना हम परिभाशित कर सकते हैं कि पदानू क्रम वर्गी करण की एक ऐसी प्रनाली है जिसमें वर्गी की समवर्ग एक उचित क्रम के वर्ग में रखे गए हैं। कुछ उच्चिकोटी के जैव व्यज्ञानिकों जैसे अंस्ट हेकिल 1894, रॉबर्ट वेटिकर 1969 और कार्ल वोस 1997 ने सारे सजीवों को जगत नामक बड़े वर्गों में विभाजित करने का प्रयास किया है। रॉबर्ट वेटिकर ने 1969 में पांच जगत वर्गी करन प्रस्तावित किया, जोकी आगे चल कर बहुत प्रचलित हुआ, तथा कुछ छोटे मोटे बदलाव करने के पस्चात अभी तक अनेक कारियों में प्रयुक्त होता है, तथा नए बहु जगत वर्गी करन का आधार बना है, यहां वर्गी करन मुख्यता ओशन के अंतरों पर आधारित है, रॉबर्ट वेटिकर की प्लांटी मुख्यता बहु कोशी किये स्वापोशी थी, तथा उनकी एनिमेलिया मुख्यता बहु कोशी किये परपोशी थी, जबकि उनकी फंजाई यानी कवक बहु कोशी किये म एक कोश किये तथा सरल कोश किये कॉलोनी थी। कुछ समय बाद कार्ल वोस ने अपने वर्गी करण में मोनेरा जगत को दो उप जगत आरकी बैक्टिरिया यानि आद्दे बैक्टिरिया और यू बैक्टिरिया में बांट दिया। सभी जीवों को विभिनिस्तर पर वर्गी करित किया गया है जो की निम्न है। जगत पाइलम जन्तू डिवीजन यानि पादप वर्ग अर्थात क्लास गण यानि ओडर कुल यानि फैमिली वंश यानि जीन्स जाती यानि स्पिशीज अधा हम ये कह सकते हैं कि वर्गी करण की मौलिक यानि आधारिये इकाई जाती पिशीज है। चलिए अब हम पांचों जगत की गुणों की चर्चा करते हैं। जगत मोनेरा यानि माइटोकॉंड्रिया तथा कशाप नौजमा दू स्ट्रेंड विहीन होते हैं। ये एक कोश की ये जीव होते हैं। इनके पोशन का मुख्य स्रोत अफशोशन है। किन्तु कुछ समुहूं प्रकाश संशिलेशी अथवा रसायन संशिलेशी होते हैं। जनन प्राया विखंडन अथवा मुकुलन यानि अलेंगिक विधित्वारा होता है। मनेरा की कोशिकाएं अति सुक्ष्म होती हैं। अधिकांश जीव में उभार युक्त कोशिका भित्ती पाही जाती है। उदार अनार्थ, एनबीना, नौस्टॉक, उसिले टोरिया, जीवाणूं। जगत मनेरा को दो उप जगतों में विभाजित किया गया है। आर्गी बैक्टिरिया अर्थाद आद्दे बैक्टिरिया और यू बैक्टिरिया। जगत प्रोटिस्टा। सभी एक कोशिक यूकेरियोटिक को प्रोटिस्टा के अंतरगत रखा गया है। प्रोटिस्टा में सरल संगठन पाया जाता है। या तो वे एक कोशिकिये होते हैं, अथवा बिना किसी विशेशिक्रित उतक वाले बहु कोशिकिये होते हैं। प्रोटिस्टा का यही सरल कोशी की ये संगठन उसे अन्य युकेरियोट जैसे की कवक, जन्तु तथा पौधों से अलग करता है प्रोटिस्टा शब्द का प्रथम प्रयोग एंस्ट हैकिल ने 1866 में किया था प्रोटिस्टा को उच्च जगत की समानताओं के आधार पर विभिन समोहों एक कोशी की जीव जैसे प्रोटोजोव, पादप सद्रश प्रोटोफाइटा, अधिकतर एक कोशी की शैवाल, तथा फंजाई यानि कवक, सद्रश अवपंक कवक और जल कवक में विभाजित किया था। प्रोटिस्टा लगभग उन सभी वातावरण में वास करते हैं, जहां जल पाया जाता है। बहुत से प्रोटिस्टा, जैसे शैवाल, प्रकाश, संशिलेशी प्रोटिस्टा होते हैं, तथा ये जैव तंग्र में मुख्य प्रात्मिक उत्पादक होते हैं। यू केरियोटिक होने के कारण इनकी कोशिका में एक सुसंगठित केंद्रक एवं अन्य जिल्ली बध कोशिकांग पाह जाते हैं कुछ प्रोटिस्टा में कशाब एवं पक्षमाब भी पाह जाते हैं ये अलेंगिक तथा कोशिका संलयन एवं युगमनज जाइगोट बनने की विथिद्वारा लेंगिक प्रजनन करते हैं प्रोटिस्टा को क्राइसोफाइट, डाइनो फ्रेले जीलेट, युगलिनाइट, अवंपक कवक तथा प्रोटोजोवा में विभाजित किया है उधारणार्थ, शैवाल, डाइनो तथा प्रोटोजोवा जगत फंजाई यानि कवक इस जगत में प्राया बहु कोश किये परपोशी अब खटक पाए जाते हैं उधारणार्थ, यीस्ट, म्यूकर, एगरिकस इत्यादी ये प्राया परपोशी यानि मृत जीवी तथा परजीवी होते हैं फंजाई हवा, जल, मिट्टी में तथा जन्तु एवं पौधो में परजीवी के रूप में पाए जाते हैं ये क्लोरोफिलियुक्त जीव नहीं होते हैं इनका शरीर कवक तंतु से बना होता है कुछ एक कोशी के फंजाई जैसे ईस्ट का उप्योग, रोटी तथा बियर बनाने के लिए किया जाता है फंजाई की कोशी का भित्ती कायटिन तथा पौली सेकराइट की बनी होती हैं पंजाई शेवाल के साथ स्थाई अंतर संबंध बनाती हैं जिसे सह जीविता कहते हैं ऐसे सह जीवी जीवों को लाइकेन कहा जाता है पंजाई में जनन काईक खंडन, विखंडन तथा मुकलन विधी द्वारा होता है अलेंगिक जनन बीजाणूं जिसे कोनीडिया कहते हैं अथवा धनी बीजाणूं अथवा चल बीजाणूं द्वारा होता है लेंगिक जनन निशिक्तांट, एंसकस बीजाणूं तथा बेसीडियम बीजाणूं द्वारा होता है विभिन बीजाणूं सुस्पष्ट संदचनाओं में उत्पन्य होते हैं, जिन्हें फालनकाय कहते हैं ये बीजाणूं उत्पन्य बिना क्लोरोफिल युक्त जीव होते हैं उधारण राईजूपस, म्यूकर, रस्ट तथा मश्रूम कुछ फंजाई रोग उत्पन्य करते हैं उधारणाट गेहूं में किट रोग, फक्सीनिया के कारण होता है कुछ फंगल जैसे पेनिसिलियम से प्रतिजैविक एंटिबायोटिक का निर्माण होता है जगत प्लांटी, अर्थात पादप पौधे सजीव होते हैं, तथा ये जगत प्लांटी के अंतरगत आते हैं पादप कोशिकाएं बहु कोशिकिये होती हैं, जिनमें हरित लवक तथा सेलियोलोस की बनी हुई कोशिका भित्ती पाई जाती है प्लांटी जगत में शैवाल, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पम तथा एंज्योस्पम आते हैं पौधों के वैज्यानिक अध्ययन जो की वनस्पती विज्यान कहलाता है के अनुसार पौधों की वर्तमान में लगभग तीन लाख पचास हजार जातियां हैं, जो की बीजवाले पौधों, ब्रायोफाइट, फन तथा फन सम्मित्र में विभक्त हैं इनके अंतरगत जानकारी वाले जीव जैसे की पेड, शाक, जाड़ियां, घास, लताएं, पन, मास, तथा हरिशेवालाते हैं 2004 तक पौधों की लगभग 2,87,655 जातियां पैचानी गई थी, जिन में से 2,58,650 पुश्पुवाले पौधे तथा 18,000 ब्रायोफाइट हैं हरे पौधे जिन्हें कभी-कभी वरीडी प्लांटी कहते हैं, अपनी अधिकांश उर्जा, सूरी की रोशनी में प्रकाश संशलेशन की प्रक्रिया द्वारा प्राप्त करते हैं कुछ पादब जैसे कीट भक्षी पौधे तथा परजीवी आंशिक रूप से विशम पोशी होते हैं ब्लेडर वर्ट तथा वीनस फ्रलाई ट्रैप कीट भक्षी पौधों के उधारन हैं, जबकि अमर बेल यानी कस्कूटा परजीवी का उधारन है जगत प्लांटी यानी पादब के भाग पौधों में प्रथमिस्तर का वर्गी करण इन तथ्यों पर आधारित है कि पादब शरीर के प्रमुघटक पून रुपेण विक्सित एवं विभेदित हैं, अथवा नहीं वर्गी करण का अगला इस्तर पादब शरीर में जल और अन्य पदार्थों को सब्वहन करने वाले विशिष्ट उतकों की उपस्तिती के आधार पर होता है वर्गी करण प्रक्रिया के अंतरगत यह देखा जाता है कि पौधे में बीज धरन की ख्षमता है अथवा नहीं यदि बीज धरन की ख्षमता है तो बीज फल के अंदर विक्सित है अथवा नहीं प्लांटी जगत को आगे दो भागों में बांटा गया है Crypto Gamers जिनमें की पीचाडूं छुपे हुए जननांग पाए जाते हैं Thelophyte, Bryophyte तथा Teridophyte इस भाग के अंतरगात आते हैं Fenyro Gamers बीच वाले होते हैं Gymnosperm तथा Angiosperm इस भाग के अंतरगात आते हैं भाग Thelophyta क्या तुम्हें पता है कि Thelophyta शब्द की उत्पत्ती ग्रीग भाशा के शब्द थेलस तथा Phytas से हुई है जिसकार्थ है बिना जड़, शाखा तथा पत्ती वाले पौधे इन पौधों की शारीरिक संदचना में विभेदी करण नहीं पाया जाता है इस वर्ग के पौधों को समानिता शैवाल कहा जाता है ये मुख्य रूप से जल में पाय जाते हैं यूलो थ्रिक्स, पाहिरोगाईरा, कारा, क्लेडोफोरा तथा अलवा आदी शैवाल के कुछ उधारण है भाग ब्रायोफाइटा समान रूप से ब्रायोफाइटा शब्द की उत्पत्ती, ग्रीक भाशा के शब्द ब्रायोन तथा फाइटा से हुई है जिसमें ब्रायोन का आर्थ है मौस या लिपरवर्ट और फाइटा का आर्थ है पौधा इस वर्ग के पौधों को पादब वर्ग का उभैचर कहा जाता है यह पादब तना और पत्तों जैसी सनचना में विभाजित होता है इसमें पादब शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक जल तथा खनीजों के सम्वहन के लिए विशिष्ट उतक नहीं पाय जाते हैं उधारणार्थ, मौस यानी फ्यूनेरिया, मारकेशिया, रिक्सिया तथा एंथोसिरोस भाग तेरिडोफाइटा इसी तरह टेरिडोफाइटा शब्द की उत्पत्ती ग्रीग भाशा के शब्द टेरिस तथा फाइटा से हुई है जिसमें टेरिस का रथ है फर्न तथा फाइटा का रथ है पौधा इस वर्ग के पौधों का शरीर जड़, तना तथा पत्ती में विभाजित होता है इनमें शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक जल तथा खनीजों के समवहन के लिए समवहन उतक भी पाए जाते हैं उधारनार्थ, मार्सिलिया, लाइकोपोडियम, सिलै जिनेला, एक्विसीटम, एजोला, एंडियेंटम तथा ड्रायोपिटरेस भाग जिम्नो स्पम जिम्नो स्पम शब्द दो ग्रीक शब्दों जिम्नो तथा स्पमा से मिलकर बना है जिसमें जिम्नो कार्थ है नग्न तथा स्पर्मा कार्थ है बीच जिम्नोय स्पर्म सबसे प्राचीन पौधे होते हैं, तथा इनके बीज साधारण तथा नगन होते हैं, अर्थात बीज फल के अंदर बंद नहीं होते हैं। ये सदा बहार बहुवर्शी तथा काश्थी ये पौधे होते हैं, इन्हें दू समुहों में विभक्त किया गया है, साइकेडी और कोनिफेरी, उधारणार्थ, गिनकुगु, साहिकस तथा पाइनस। भाग एंजियो स्पर्म एंजियो स्पर्म दो ग्रीक शप्तों, एंजियो और स्पर्मा से मिलकर बना है। एंजियो का अर्थ है ढका हुआ और स्पर्मा का अर्थ है बीज। एंजियो स्पर्म अत्यदिक विक्सित पौधे होते हैं, इनके बीजों का विकास अंडाशय के अंदर होता है, जो बाद में फल बन जाता है, पुष्प में जनरांग समुह में पाए जाते हैं, अताह इन्हें पुष्पी पादब भी कहा जाता है. पौधे के भुरून में बीज पत्र पाए जाते हैं, ये बीज पत्र पत्तियों के सद्रिश्य होते हैं, इसलिए इन्हें बीज पत्ति भी कहते हैं. बीज पत्रों की संख्या के आधार पर एंजियोस्पम वर्ग को दो भागों में बाटा गया है. एक बीज पत्र वाले पौधों को एक बीज पत्री और दो बीज पत्र वाले पौधों को दुई बीज पत्री कहा जाता है. कुछ उधारण हैं पाइसम यानी मटर, सोलिनम यानी आलू, रोजा यानी गुलाब, पाइकस यानी बर्गद, मेलिया यानी नीम, मेलस अर्थाद सेब तथा मैंगी फेरा यानी आम आधी झाल झाल क्या आप जानते हैं? केरोलस लीनियस को वर्गिकी के पिता के नाम से भी जाना जाता है. वर्गी करण का प्राकृतिक तंत्र अकारिक लक्षणों पर आधारित है, तथा इसे जौन रे ने प्रस्तावित किया था. जाती वृतिये वर्गी करण तंत्र अंगलर तथा प्रांटल ने प्रस्तावित किया था, तथा यह विभिन जीवों में विकासीये संबंध पर आधारित है. थौमस कैवेलियर तथा स्मित द्वारा सन 2004 में दिये अपने वर्गी करण में और की बैक्टिरिया को जीवानु जगत का उप जगत बताया. सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं. वर्गी करण जीवन के सभी रूपों की विविदता को समझने में हमें सहायता करता है. जीवन के रूपों का वर्गी करण उनके जैविकास से संबंधित है. जीवों को पांच जगतों में विभग्त करने के लिए उनमें निम्न गुण होते हैं. या तो जीव युकेरियोटिक अथवा प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं. या तो जीव एक कोशिकिये या बहु कोशिकिये होते हैं. या तो जीवों में कोशी का भित्ती पाई जाती है या तो जीव अपना भोजन स्वाइम बनाते हैं उप्रोक्त आधार पर सभी सजीवों को पांच जगतों में विभक्त किया गया है मोनेरा, प्रोटिस्टा, पंजाई यानि कवक, प्लांटी तथा एनिमेलिया प्लांटी यानि पाधप तथा एनिमेलिया यानि जन्तु जगत को उनके बढ़ते हुए शारीरिक संगठन के आधार पर उप्र जगतों में विभक्त किया गया है पौधों को पांच समुहों में विभक्त किया गया है थैलोफाइटर, ब्रायोफाइटर, टेरिडोफाइटर, जिमनोस्पम और एंजियोस्पम प्रपियोस्पम झाल झाल